हलो स्टूडेंट्स वेलकम टू चराग इंगलिस विंडो टूड़े वी आर गूइंग टू डिस्कस अबाउट दा थार्ड लेवल विस्टास बुक का फैस्ट लेसन है जो लिखा हुआ है जैक फिनी का इस लेसन में जैक फिनी चारली नाम के पत्र के माध्यम से आज के संसार से दूर होने की बात करता है आज का संसार जो भरा हुआ है अग्जाइटी, चिंता से, फियर, भैसे, वार, यूद से और वर्री, अचमबे से, चिंता से, दुखों से, इन से दूर जाने की बात करता है आपको याद होगा 11th क्लास में हमने जैन्त नारलीकर का एक lesson पड़ा था The Adventure उसमें प्रोफेसर गोईटोंडे किस परकार से पास्ट में चले जाते हैं ठीक उसी परकार इस lesson में भी बात हो रही है नियोर्क के Grand Central Station की जिसमें दो level है जिसमें दो level है चारली ओफिस में लेट तक काम करता है और अपने घर जाने की जल्द बाजी में वो railway station पर आता है और जिस परकार से गोईटोंडे ट्रक से टकरा कर पास्ट में चला गया था ठीक उसी परकार यहाँ पे चारली भी थर्ड लेवल में चला जाता है जबकि वास्तों में Grand Central Station पे दो ही लेवल है तीसरा लेवल वहाँ पे है यह नहीं और थर्ड लेवल में क्या क्या देखता है थर्ड लेवल पास्ट को परजेंट कर रहा है यहाँ पे और किस किस परकार से वो संसार पीशफूल था उन सब की बात बताता है यहाँ थर्ड लेवल में चारली चलो अब पड़ते हैं क्या आपको कभी हुआ है कोई क्यूरियस अजीब अक्सपिरियंस अनभव विच अदर्स फाइंड हार्ट जो दूसरे पाते हैं कठीन क्या आपको कभी कोई ऐसा अनभव हुआ है जिसको दूसरे विश्वास करने में हाड़ पाते हैं मुश्किल पाते हैं फेजिदेंस अध्यक्स अदर्स अदर्स अनभव थेंडेज और शॉय ओर के समकर कैंगे on the stake, stake होता है धेर, यहाँ पे संख्या of timetables, timetable की that there were only two कि यहाँ पर केवल दो ही timetable है narrator क्या कह रहा है कि इन तीनों जगों के president कौन-कौन सी जगह के, New York Central के, New York के और New Haven and Hartford Railroads के कसम खाकर कहेंगे कि यहाँ पर दो ही समय सारनी है but I say, परन्तु मैं कहता हूँ, there are three कि यहाँ पर तीन समय सारनी है, तीन timetable है because I have been, क्योंकि मैं जाकर आया हूँ on the third level, तीसरे level पर of Grand Central Station, Grand Central Station के देखो यहाँ पर level 2 ही है level 2 ही है, writer क्या होता है, imagination में तीसरे level पर चला जाता है, इसलिए हो कह रहा है कि यह लोग कसम खाकर कहें, यहाँ पर दो ही timetable है, लेकिन मैं कहूंगा यहाँ पर तीन है, क्यों, क्योंकि मैं यहाँ पर जाकर आया हूँ I say there are three, मैं कहूंगा कि तीन timetable है, because I have been on the third level क्योंकि मैं जाकर आया हूँ तीसरे level पर, of the Grand Central Station Grand Central Station के Yes, I have taken the obvious step, हाँ मैंने उठाया है सपस्ट कदम, obvious, सपस्ट कलियर, step कदम I talked to a psychiatrist friend of mine और मैंने बात भी की है मेरे एक psychiatrist, psychiatrist होता मनोच की चक, friend, मितर से, of mine मेरे, among others, दूसरों के साथ नेरेटरी यहां पर कह रहा है, Charlie यहां पर कह रहा है कि मैंने इस matter पर मेरे मितर से भी बात की है और अन्ने से भी बात की है मितर कोन है, इसका मनोच किच्चक है I told him, मैंने उसे बताया About the third level, तीसरे level के बारे में At Grand Central Station, जो Grand Central Station पर है And he said, और उसने बताया It was a waking dream Waking dream होता, जगते हुए सवपल लेना Wish fulfillment, पूरा होने के बराबर उसने कहा, यह है, एक जगते हुए सवपल लेने के पूरा होने के बराबर है He said, I was unhappy उसने मुझे बताया, ऐसा इसलिए हुआ है कि मैं दुखी था I was unhappy, मैं दुखी था That made my wife a kind of mad जिससे मेरी पत्नी एक बार पागलसी हो गई थी उसने बताया कि मैं दुखी था अब पत्नी सोचती है, दुखी क्यों था इस बात पर वो एक प्रकारसी Mad कितरह हो जाती है, पागलसी हो जाती है But he explained, प्रन्तु उसने बताया That he meant कि उसका मतलब है The rest, modern word is कि आदुनिक संसार Full of भरा हुआ है In security, एसुरक्षा से Fear, भैसे War, युद से Worry, चिंता से चार सब्दे In security, fear, war, worry से आज का संसार भरा हुआ है And all the rest of it और बाकी सभी इसी परकार की चीजों से And that I just want to escape और मैं केवल बचना चाता था इससे, well, ठीक है Who doesn't, कौन बचना नहीं चाता Everybody, I know पर तेक व्यक्ती जिसे मैं जानता हूं Was to escape इन चीजों से बचना चाता है But they don't wander down परंतु उन्हें घूमना नहीं पड़ता है Into any third level किसी भी तीसरे level में At Grand Central Station Grand Central Station के यहाँ पर क्या बता है Psychiatrist फ्रेंड ने कि संसार के लोग हैं वो इन चार चीजों से बचना चाते हैं इन security से, fear से, war से, वर्री से वो इससे दूर जाना चाते हैं क्योंकि आज के संसार में आज के युग में यह बहुतायत में हैं फिर वो कहता है कि ठीक है हर कोई बचना चाता है लेकिन मेरी तरह किसी को Grand Central Station के तीसरे level में जाने की ज़रूरत नहीं होती But that is the reason परंतु यही कारण है He said उसने बताया And my friends all agreed और मेरे सारे मित्र इस बात पे सहमत भी हो गई Everything points to it और परतेक बात इसके और इसारा भी करती है Points to it इसके और इसारा भी करती है They claimed उन्होंने बताया उन्होंने दावा किया My stamp collecting मेरा stamp इकठे करना For example उधारन के लिए That is a temporary Temporary होता है As Thai इसके grandfather जो है वो stamp इकठे किया करते थे Stamp collecting एक hobby होती है वो इकठे किया करते थे पुराने समय में तो यहाँ पे narrator वो कह रहा है कि उधारन यदी मैं दूँ तो एक temporary सरंस्थल माना जाता है मेरे stamp collecting को वास्त्विकता से Well ठीक है May be हो सकता है But my grandfather didn't need परंतु मेरे grandfather को जरूरत नहीं थी Any refuse किसी भी सरंस्थल की From reality वास्त्विकता से देखो पुराने वाला संसार जो हो ना पुराने वाला word ancient time जो था वो insecurity, fear, war वर्री से भरा हुआ नहीं था उसके दादा जी ने वो stamp collecting शुरू की थी है क्योंकि हम इन चीजों से दूर जाना चाते हैं आगे देखो Things were pretty nice चीजें बहुत अच्छी थी and peaceful और सांती पूर्वक थी in his day उसके समय में किसके समय में दादा जी के समय में From all I hear मैंने जो कुछ सुना है मैंने जहां तक सुना है उनके समय में चीजें अच्छी थी समय अच्छा था and he started और उसने शुरू कर दिया था my collection यह है मेरा संग्रे देखो stamp collecting उसके दादा जी ने किया फिर उसके फादर ने किया और अब ने नेरेटर कर रहा है stamp collecting क्या होता है देखो post office से कोई नया stamp कोई नई टिकेट जारी होती है और उसको हम इकठा करने लग जाते है वो इक होब भी है यहाँ पे देखो आगे it's a nice collection to यह एक अच्छा संग्रे भी है blocks of four blocks of four का मुलब चार खाने वाला of practically व्यवारिक रूप से every US परतेख US issue पहले दिन कोई टिकेट जारी होती है इसको हम फैस डे करोर कहते है वो हमारे अडर्स पहा जाती है इसल्याएं कहरा है कि ये चार खाने वाले US में issue जारी हूए ये व्यावारिक रूप से fast day covers and so on और इसी परकार के ये एक अच्छा संग्रे भी है President Roosevelt, राष्टपती Roosevelt collected इकठे करता था Stamps to Stamps भी यू नो आपको पता है वो Stamps इकठे करने के उसमें होब भी थी Anyway, here is what happened Here is, यहाँ पर मैं बता रहा हूं What happened, जो घटीत हुआ क्या घटीत हुआ At Grand Central, Grand Central Station पे One night, एक रात Last summer, पिछले गर्मी के टाइम में I worked, मैं काम कर रहा था Late, late तक At the office, office में I was in a hurry, मैं जल्दबाजी में था To get जाने की, पहुँचने की Up Town, सहर में कसबे में To my apartment, मेरे घर मेरे घर जाने की मैं जल्दबाजी में था, क्योंकि office में मैंने Late तक काम किया था, मेरा घर कहा था कसबे में, Up Town So I decided, इसलिए मैंने फैसला कर लिया To take subway From Grand Central Subway देखो मैंने फैसला कर लिया Subway होता है भूमिगत मार्ग और यहाँ पे भूमिगत रेल मार्ग पकड़ूंगा From Grand Central Grand Central से Because it is faster देनदा बस क्योंकि यह बस से तेज जाती है समझ में आ गया Office में लेट तक काम कर रहा था और उसने फैसला किया कि मुझे घर जाना है और जल्दी जाना है इसलिए वो यहाँ पे Grand Central Station आ जाता है Grand Central Station में दो लेवल है एक लेवल तो fast है जिससे गाड़ी वगरा जाती है रेल जाती है देश के सभी हिस्सों में और दूसरा जो है वो second लेवल है उससे सहरी जो है वो रेल जाती है इसलिए उससे सहर में ही जाना है और वो वहाँ चला जाता है Now I don't know अब मुझे नहीं पता why this should have happened यह क्यों घटित हुआ या ऐसे क्यों मुझे नहीं पता कि यह क्यों घटित हुआ या इसे क्यों घटित होना चहिए था मेरे साथ I am just an ordinary guy गाई होता है व्यक्ती ordinary सामाने मैं एक सामाने व्यक्ती हूँ named Charlie और मेरा नाम Charlie है 31 years old मैं 21 साल का हूँ and I was wearing और मैं पहने हुए था एक 10 होता है भूरे कलर का brown gabardine gabardine यह पदार्थ होता है एक चीज होती है जिससे बना हुआ होता है मैं पहने हुए था भूरे कलर के gabardine के बने हुए suit, कपडे and a star और एक तिनके की hat topi with a fancy band एक सुंदर mode वाली fancy सुंदर band mode वाली I passed a dozen men मैं गुजरा दर्जनो व्यक्तियों के पास से who looked जो लग रहे थे just like me मेरे जैसे and I wasn't trying to escape from anything और यहां मैं कोशिस नहीं करा था escape बचने की from anything किसी भी चीज़ से I just wanted to get home मैं चाता था to get जाना home घर to Louisa my wife Louisa मेरी पत्नी के पास next देखते हैं I turned into Grand Central मैं Grand Central की ओर मुडा from Wonder Built Avenue Avenue यह Wonder Built जगह है Avenue Marg अरस्ते से वो कह रहा है मैं Grand Central की ओर जाने के लिए मुडा Wonder Built Avenue से and went down the steps और नीचे गया सीडियों से to the fast level fast level की fast level से नहीं जाना था उसको सेरी चेतर की गाड़ियों में जाना था जो second level से गुजरती हैं इसलिए वो fast level से नीचे सीडियों में उत्रा where you take देखो fast level पे क्या होता है where you take जहां से आप ले सकते हो trains गाड़ियां like the 20th century 20 सदी वाली then I walk down तब मैं नीचे चल कर गया another flight flight हो दा जीनना काफी सीडिया to the second level second level पर तब मैं सीडियों से चलते होए second level पे गया where the sub-urban trains जहां पर शहरी छेतर की गाड़ियां चलती है sub-urban का मतले हैं यहां पर उप नगर ये trains leave गाड़ियां चलती हैं from वहां से dugged into dugged into dugged into का मतलब सिर जुका कर गया into में and argued एक धनुस के आकार के doorway gate में या चोखड से heading for the subway और जो जा रहा था subway की ओर subway उप रस्ते की ओर and got lost और वहां पर मैं खो गया वो कर रहा है मैं एक धनुस के आकार के उस gate में घुसा और वहां पर मैं खो गया means मुझे नहीं पता आगे किस-किस परकार के रस्ता है means मैं रस्ता miss हो गया that is easy to do ऐसा मेरे साथ होना आसान भी है क्यों I have been in and out I have been in मैं अंदर गया हूँ and out और भार आया हूँ of Grand Central Grand Central Station से handers of times सेंकणों बार but I am always bumping into bumping into गानों टकराता रहता हूँ परन्तु मैं हमेशा टकराता रहता हूँ new doorways नए दरवाजों से and stairs और सीडियों से and corridors और ब्रामदों से once अब वो बता रहा है एक बार उसके साथ क्या हुआ once I got into एक बार मैं चला गया got into चला गया एक टूनल एक सुरंग में about a mile long जो लगबग एक मील लंबी थी and came out और भार आ गया in the lobby lobby में of Roosevelt Hotel Roosevelt Hotel की एक बार वो वहाँ पे गया था और एक सुरंग में फस गया और वो सुरंग कहाँ पर निकली Roosevelt Hotel में उसकी lobby में वो निकला जाकर another time दूसरी बार I came up एक और बार I came up मैं आया in an office building एक office वाली building में on 46th street ये 46th street 46th नंबर गली में 3 ब्लोक सबे 3 ब्लोक दूर sometimes I think कई बार मैं सोचता हूँ अब देखो वो अलग-अलग रस्तों में भटक जाता है वहाँ पे उसके साथ हाम तोर पर होता है तो क्या करता हूँ कई बार सोचता है sometimes I think कई बार मैं सोचता हूँ Grand Central is growing कि Grand Central Station जो हो बढ़ रही है like a tree एक पेड की तरह है यहाँ पर सिमली का यूज किया वो बता है कि Grand Central Station एक पेड की तरह बढ़ रही है मुझे ऐसा लग रहा है pushing out जिसमें निकल रहे हैं pushing out जिसके फैलते जारे जिसमें निकल रहे हैं new corridors नए ब्रामदे and staircases जिनने सीडिया लाइक रूट से जड़ों की तरह आगे चलते हैं देखो there is probably a long tunnel वो बता रहा है कि संभवता वहाँ पर एक लंबी सुरंग है long लंबी tunnel सुरंग संभवता यहाँ पर एक लंबी सुरंग है that nobody knows जिसे कोई नहीं जानता about feeling its way कि इसके रस्ते को अन्बव करे under the city right now सहर के नीचे से वो कहरा सहर के नीचे से इसके रस्ते को साइद कोई नहीं जानता right now on its way to time square इसका रस्ता निकलता है time square जगे है यह and maybe another और हो सकता इसका दूसरा रस्ता जाता हो central park central park की ओ and maybe और हो सकता है because for so many people through the years और हो सकता है so many people बहुत सारे लोगों के लिए और हो सकता है बहुत सारे लोगों के लिए through the years सालों से Grand Central यह है Grand Central Station has been an exit exit होता है निकलने वाला दूवार रहा हो एक निकलने वाला दूवार निकास दूवार a way of escape बचने का एक तरीका बचने का एक रस्ता किस से बचने का किस से बचने का insecurity fear war और worry से maybe हो सकता है that is how the tunnel I got into हो सकता है इसी कारण से that's how इसी कारण से the tunnel सुरंग I got into मैं जिसमें फस गया था but I never told my psychiatrist friend परंतु मैंने कभी नहीं बताया इस सुरंग के बारे में मेरे मनोच के चकमितर से about that idea इस विचार के बारे में देखो इस टूनल में इस सुरंग के बारे में मुझे जो विचार आया वो मैंने अपने psychiatrist friend को नहीं बताया विचार क्या है उसको कि यह है टूनल यह सुरंग हो सकता है लोगों के लिए escape का बचने का एक रस्ता हो देखो आगे दा कोरिडोर आई वाज इन वह कोरिडोर वह ब्रामदा जिसमें मैं था बिगेन एंगलिंग वह मुड़ना शुरू हो गया लेप्ट की ओर बाई ओर और स्लेंटिंग डाउनवार्ड और स्लेंटिंग धालान वाला होने लगा डाउनवार्ड्स नीचे की ओर एंड आई थोट और मैंने सोचा दैट वाज रोंग की यह रस्ता गलत है बट आई कैप्ट ओन वाकिंग प्रंतु में चलता गया ओल आई कुड ही जो कुछ मैं वहाँ पर सुन सकता था was the empty sound वैथी खाली आवाज of my own footsteps मेरे कदमों की मिन्स वापे कोई व्यक्ती नहीं था कोई अन्य आवाज नहीं थी सिवाए उसके कदमों की आवाज की and I didn't pass a soul a soul का मुलब single person और मैं किसी भी single व्यक्ती के पास से नहीं गुजरा then I heard that sort of hollow royer तब मैंने सुनी एक परकार की hollow royer खोखली दहाड ahead आगे कियो क्या बता रहा है देखो खोखली दहाड का मतलब है जगह ज़्यादा थी और लोगों की आवाज बोलने वाला कम थे इसलिए वो आवाज थोड़ी सी गुंज रही थी वाँ पर खुला स्थान था and people talking और लोग बात कर रहे थे the tunnel turned sharp left tunnel जो हवो तीखी मुड़ गई left by or turned sharp तीखी मुड़ गई I went down a sort of flight flight जीना went down नीचे गया मैं नीचे गया एक परकार के जीने से off-stairs सीडियों के and came out on the third level और आ गया तीसरे लेवल पर at Grand Central Station Grand Central Station के मैं फिर बता रहाँ Grand Central Station पे कोई तीसरा लेवल नहीं है यहाँ पे शिरफ Charlie की imagination है Charlie की कलपना है और कलपना में ही वो तीसरे लेवल पर चला जाता है for just a moment एक पल के लिए I thought मैंने सोचा I watch back कि मैं वापस आ गया on the second level second level वो भटकता हुआ घूमता हुआ तीसरे लेवल पर आ जाता है और यहाँ पे वो बता रहा है मैंने एक बार सोचा कि मैं दूसरे लेवल पर आ गया हूँ second level पर आ गया हूँ but I saw परंतु मैंने देखा the room was smaller room छोटा था अब कैसे वो दूसरा लेवल नहीं था चारली बता रहा है वजय क्या थी एक तो वहाँ पे room जो था वो छोटा था there were fewer ticket windows fewer कम वहाँ पर ticket window जो थी वो कम थी देखो पुराने समय में railway station पे ticket window अगरा कम हुआ करती थी क्योंकि यातरी कम आते जाते थे भीड नहीं हुआ करती थी आज कल ज्यादा हो गई इसलिए वो पुराने समय की बात करा वो कहरा है वहाँ पे ticket window जो थी ticket वाली जो खिड़की थी वो कम थी and train gates और train के दरवाज़े भी कम थी जिसे गाड़ियां आती है and the information booth और सूचना वाला booth booth का क्या मतलब है यहाँ पे जहाँ पे हम information collect करते हैं वो जगए सूचना वाला booth in the center center में वाज़ बुड लकडी का बना हुआ था and old looking और पुराना दिख रह था and the man in the booth और booth में जो व्यक्ती बैठा था वो और वे पहने हुए था एक green एक हरे रंग की eye shade eye shade का मतलब है यहाँ पे धूप का चस्मा एक हरे रंग का धूप का चस्मा पहने हुए था and long और पहने हुए था लंबे sleeve आस्तिन वाला protectors protectors होता है रक्सक का बच जिसको बोलते हैं यहाँ पे आप coat कह सकते हो और एक लंबी आस्तिन वाला वो coat पहने हुए था the lights were dim वहाँ पे जो light थी वो dim थी धूंदली थी and sort of flickering और एक प्रकार से तिम्टिमा रही थी देखो आज के समय में light जो है न वो electric light है यहाँ पे पुराने समय की वो बता रहा है तो light जो थी वो धूंदली थी और टिम्टिमा रही थी then I saw तब मैंने देखा why की वे क्यों टिम्टिमा रही है they were open flame way खुली low वाली थी open खुली flame low वाली gas lights gas से चलने वाली light थी आज की class में इतना ही करते हैं बच्चा हुआ lesson जो हो अपन second part में करेंगे thank you